हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग HCF LCM के CONCEPT के साथ इस क्लास में आए हैं। HCF LCM से क्वेश्चन आपके NTPC और Ssc के एग्जाम्स में रहता है। GD में एक क्वेश्चन मिलेगा, MTS में मिलेगा और NTPC में कभी एक कभी दो, लेकिन हर सिटिंग में क्वेश्चंस रहता है। तो इस चैप्टर को हम लोग एकदम जीरो लेवल से आगे देखेंगे कि HCF क्या है, LCM क्या है, एकदम जीरो CONCEPT के साथ। तो देखें सबसे पहले कि HCF क्या है, HCF and LCM। सबसे पहले देखें इसमें F लगा है और इसमें M लगा है। इसका फुल फॉर्म होता है highest common factor, F for factor, और ये होता है लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। दोनों में देखें कि एक जगह फैक्टर लिख दिया और एक जगह मल्टीपल, तो यानी सबसे पहले हम लोग को ये जानना होगा कि फैक्टर और मल्टीपल में क्या अंतर है। तो फैक्टर और मल्टीपल, फैक्टर, फैक्टर क्या होता है और मल्टीपल क्या होता है। वैसे इसका हिंदी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का महत्तम समापवर्तक या सीधा मौसा लिखते हैं, महत्तम समापवर्तक, और इसको क्या लिखेंगे, लघुत्तम समापवर्त या लस। समापवर्त्य होता है। ये क्या होता है, समापवर्त्य, समापवर्त्य, और ये क्या होता है, समापवर्तक, समापवर्तक। तो बात है क्या कि यहाँ फैक्टर और यहाँ मल्टीपल, दोनों में क्या अंतर है। फैक्टर किसको कहेंगे, मल्टीपल किसको कहेंगे। फैक्टर मतलब गुणक, गुणनखंड, भाजक, डिवाइजर। फैक्टर मतलब डिवाइजर, गुणक, गुणनखंड, भाजक।
भाजक जिससे भाग दिया जाए, यानी HCF वह बड़ा से बड़ा नंबर है जिससे भाग दिया जाता है, इसको क्या कहते हैं? डिवाइजर या फैक्टर। अब देखें अगर कोई नंबर 12 है तो 12 का फैक्टर क्या-क्या हो सकता है? तो जिस जिस नंबर से 12 कटेगा उन सबको 12 का फैक्टर कहेंगे। तो जैसे 12 किससे कटेगा? 1 से, 2 से, 3 से, 4 से, 6 से, 12 से। तो इतनी संख्याओं से 12 कटेगा, यानी ये सब 12 के फैक्टर हुए। मल्टीपल देखें, मल्टीपल मतलब गुणज, इसको डिविडेंड कह सकते हो, इसको भाज्य कह सकते हो, यानी जिसमें भाग दिया जाए, फैक्टर से भाग देते हैं और मल्टीपल में भाग देते हैं। तो अगर 12 का मल्टीपल की बात करें तो 12 का मल्टीपल होगा 12, दूसरा मल्टीपल 12 दूना 24, 12 तिया 36, 12 चौका 48। बड़ा से बड़ा मल्टीपल नहीं बता सकते, बड़ा से बड़ा मल्टीपल नहीं बता सकते, इसलिए कहता है लघुत्तम समापवर्त या लोएस्ट या लिस्ट कॉमन मल्टीपल। क्योंकि बड़ा से बड़ा तो निकलेगा नहीं, तो छोटा से छोटा निकालना होता है। और यहाँ पे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो जो नंबर है देख रहे हैं हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, अब 12 के आगे तो कुछ होगा नहीं, सबसे बड़ा फैक्टर इसका कौन सा होगा? 12 होगा। अब उसके बाद कॉमन फैक्टर देखेंगे, यानी हम लोग सबसे पहले देखें कि फैक्टर क्या है और मल्टीपल क्या है। दोनों के बीच का अंतर भी आपको समझ में आ चुका है कि फैक्टर मतलब भाजक, फैक्टर मतलब जिससे भाग दिया जाए, यानी एक ही जगह अगर हम दोनों की बात करें तो इधर फैक्टर और यहाँ पे मल्टीपल, यानी फैक्टर से मल्टीपल कटेगा। संख्या किसी भी संख्या का भाजक से मल्टीपल यानी गुणज कटेगा। क्लियर है? तो देख रहे थे हम लोग कि एलसीएम और HCF क्या है, HCF और एलसीएम। तो इसका डेफिनेशन आप लोगों में से कितने लोग को पता है? हाथ उठाइए। पता है HCF क्या है? तो HCF वह बड़ी से बड़ी संख्या जिससे दी गई संख्या पूर्णतः विभक्त हो जाए, कट जाए, वह बड़ी से बड़ी संख्या जिसे दी गई संख्या कट जाए। तो लिख लें, वह लार्जेस्ट नंबर है जिससे कौन-कौन कटेगा, संख्या तो कटेगी, दी गई संख्याएं विभक्त होती है, डिविजिबल होती है। विभक्त होती है मतलब डिविजिबल होती है। तो केवल संख्या नहीं कटता है, संख्या तो कटेगा ही, संख्या का योग भी कटेगा, संख्याओं का योग, इनका अंतर, इनका गुणनफल, एलसीएम एवं उपर्युक्त सभी का गुणज क्या होगा? डिविजिबल होगा, डिविजिबल होगा। तो एचसीएफ क्या हुआ? एचसीएफ वह नंबर हुआ जिससे संख्या तो कटेगी ही। अब दो संख्या, तीन संख्या, दो से ज्यादा संख्या होगा तभी एचसीएफ निकालेंगे। तो संख्याएं कटेंगी, संख्याओं का योग कटेगा, संख्याओं का अंतर कटेगा, संख्याओं का एलसीएम कटेगा, इन सभी का जब ये सब कट रहा है तो इनका गुणज भी कटेगा। और अब देखें एलसीएम, एलसीएम वह लिस्ट नंबर है जो दी गई सभी संख्याओं से डिविजिबल होगा, दी गई सभी संख्याओं से डिविजिबल होगा। क्लियर? यानी ये काटेगा और ये कटेगा, इससे संख्या कटेगी, संख्या का योग कटेगा, संख्याओं का अंतर कटेगा और ये खुद कटेगा। एलसीएम वो नंबर है जो खुद कटेगा, यानी ये भाजक है और ये भाज्य है, ये चाकू है, नाइफ है और ये खरबूजा है जो कटेगा।
समझ में आ रहा है? तो कटने वाला एप्पल है, ये कटेगा एप्पल है, और ये काटेगा नाइफ है। तो जो काटे HCF, जो कटे एलसीएम। तो एलसीएम वह लिस्ट नंबर है जो दी गई सभी संख्याओं से डिविजिबल होगा। संख्याओं के HCF से भी एलसीएम डिविजिबल होगा। तो समझ गए? यानी ये जगह HCF का और ये जगह एलसीएम का। तो संख्याओं का HCF उसके एलसीएम को भी काटेगा, डिवाइड करेगा। क्लियर है? यहाँ तो नोट करने की आवश्यकता नहीं, सब आपका रिकॉर्डेड है, आप उसको पॉज करके नोट कर सकते हो कि वह नंबर, वह बड़ा से बड़ा नंबर, वह बड़ा से बड़ा माप जो सभी माप को मेजर्ड कर सके, वह बड़ी से बड़ी संख्या जो सारी संख्याओं को काट सके। तो वह यानी क्वेश्चन पढ़ने के साथ आपको ये कॉन्सेप्ट खोजना है कि क्या वह संख्या कटने वाली है, यानी जिसमें भाग दिया जाना है, तो जिसमें भाग दिया जाना है वो एलसीएम है, और जिससे भाग देना है वो HCF है। क्लियर? अब हम लोग देखें कि अगर एक, एक टर्म पहले देख लें, को प्राइम नंबर। को प्राइम क्या होता है? इसका हिंदी होता है सह अभाज्य। इस चैप्टर में इसका यूज है, इसलिए हम लोग यहीं पे इसको भी देख लेते हैं। को प्राइम यानी संख्याओं का ऐसा पेयर, संख्याओं का ऐसा पेयर जिनका HCF 1 हो, अर्थात दोनों कॉमन रूप में, कॉमन फॉर्म में केवल एक से कटे।
मतलब दोनों का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर एक हो। जैसे दो तीन, तीन पाँच, चार पंद्रह, बारह पच्चीस, ये सब को प्राइम के पेयर्स हैं। अब देखें दो और तीन कॉमन रूप में केवल एक से कटेगा, तीन पाँच वही होगा। अब चार जो है किससे किससे कट रहा है, तो चार एक से कट रहा है, दो से कट रहा है, चार से कट रहा है, पंद्रह एक से, पाँच से, पंद्रह से, तीन से, सबसे कट रहा है। तो लेकिन कॉमन रूप में दोनों किससे कट रहा है, तो दोनों का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है, इसमें भी वन है और इसमें भी वन है। ऐसे ही बारह का बारह पच्चीस क्यों होगा, एक दो, ये बारह का एक दो तीन चार छः बारह, ये बारह का हो गया। और पच्चीस का एक पाँच पच्चीस, तो कॉमन फैक्टर क्या हुआ, केवल एक हुआ। तो जो कॉमन फैक्टर एक होगा तो उस पेयर को हम लोग को प्राइम कहेंगे। तो जहां भी जरूरत पड़ेगा को प्राइम लेने का तो आपको केवल ये देखना है कि कॉमन फैक्टर एक है या नहीं। अब HCF और LCM और नंबर्स के बीच का रिलेशन होता है क्या, कि प्रोडक्ट ऑफ एन नंबर्स, यानी इन संख्याओं का गुणनफल, इन संख्याओं का गुणनफल बराबर होगा HCF का power n minus one into LCM. अगर n संख्या है तो पावर n माइनस वन, जैसे चार संख्याओं का गुणनफल पूछ दे और HCF और LCM दे दे तो केवल फॉर्मूला पर बैठा देंगे कि HCF लिख देंगे और पावर चार माइनस एक इंटू LCM। अगर पांच संख्या रहता तो HCF लिख दो और पांच माइनस एक इंटू LCM। तो संख्याओं का गुणनफल बराबर क्या हो गया, HCF का power n minus one into LCM। अगर दो संख्याओं का गुणनफल है, दो संख्याओं का गुणनफल अगर ऐसा रहे तो क्या करेंगे, तो HCF का पावर दो माइनस एक, तो दो में से एक घटाएंगे तो एक बचेगा, तो लिखो या नहीं लिखो, इंटू LCM। इसको ऐसे भी लिखा जाता है कि first number into second number is equal to HCF into LCM।
क्लियर है? पहली संख्या गुना दूसरी संख्या HCF इंटू LCM। ये चार में कोई भी दो रहेगा, तीन रहेगा, चौथा आपसे पूछेगा। क्लियर है? दो दे देगा तो भी आपसे तीसरा चौथा पूछ सकता है, तीन देगा तो भी आपसे पूछेगा। तो इस ढंग से कोई भी दिया रहेगा हम लोग निकाल सकते हैं। ठीक है, पहले हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, उसके बाद देखेंगे कि CONCEPT HCF कैसे निकालें, LCM कैसे निकालें। तो कुछ क्वेश्चन जो इसके इन फॉर्मूला पर बेस्ड है वैसे क्वेश्चन को आज के क्लास में देखते हैं। तो देखें अगला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पढ़ेंगे और सॉल्व करने का काम करेंगे। दो संख्याओं का LCM 864 है, उनका HCF 144 है, एक संख्या 288 है तो दूसरी संख्या पूछ रहा है। अभी हम लोगों ने क्या CONCEPT देखा कि पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर HCF इंटू LCM। तो उस CONCEPT से हम लोग इसका काम कर सकते हैं। तो देखें LCM है कितना 864 इंटू HCF है कितना 144, एक संख्या कितना 288, दूसरी संख्या क्या मान ले x, जिसका मान दिया हुआ है, क्योंकि ये क्या है LCM into HCF is equal to first number. पहले आप लोग अच्छे से समझने का काम करेंगे, CONCEPT पे ध्यान देंगे, उसके बाद हम लोग स्पीड क्लास भी इसका करेंगे। पहले कि क्वेश्चन कह क्या रहा है, चैप्टर क्या है, इसको समझना जरूरी है। तो पहली LCM था 864, HCF था 144, एक संख्या 288। तो ये 288 इधर गुना में है तो इधर भाग में हो जाएगा, या कुछ लोग यहीं काट सकते हैं। चलो हम लोग भाग करके काटे, 864 गुना 144 बटा 288 और ये बराबर x। इससे ये कितने बार में कटेगा, दो बार में, और दो से ये दो चौका आठ, दो तिहाई छः, दो दूना चार, यानी आंसर 432, यानी ऑप्शन सी। चार टर्म में कोई भी तीन रहेगा या दो रहेगा, वैसा भी क्वेश्चन देखेंगे।
अगला क्वेश्चन जल्दी से आप लोग अपने अपने कॉपी पे बनाना शुरू कीजिए। जैसे ही क्वेश्चन बोर्ड पे आता है कोशिश करो कि सर के बनाने से पहले आप बनाइए, नहीं कि देखते रहें, केवल देखने से इम्प्रूवमेंट नहीं होता। पेन कॉपी लेकर के बैठिए और जैसे ही क्वेश्चन आपको बोर्ड पे आए आप जल्दी से बना करके कमेंट में जा करके आंसर लिखा कीजिए। दो संख्याओं का एलसीएम 225 है, उनका एचसीएफ 5 है, एक संख्या 25 है तो दूसरी संख्या क्या है? क्या लिख सकते हैं? 225 इंटू पाँच बराबर 25 इंटू एक्स। अब बताओ ये 5 से 25 कटेगा कि नहीं 5 बार में, और ये 5 से ये 5 चौका 20, 5 पच्चीस पच्चीस, यानी x बराबर 45। यानी देखने के साथ सेकेंडों में, मैं जान रहा हूँ मेरे से पहले आप में से कई लोगों का आंसर आ चुका है। आंसर कितना? 45। तो बहुत अच्छा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सेम क्वेश्चन है, फटाफट देखकर आंसर बोलो। थिंक विदाउट इंक। क्या कि 30 इंटू पाँच बराबर एक संख्या है कितना? 10। दूसरी संख्या देख के बता दो, जीरो जीरो कट गया, 15। जी हाँ, ये सारे एग्जाम्स के पूछे गए क्वेश्चन है, ये एनटीपीसी और Ssc में आए हुए क्वेश्चंस है, इसलिए इस पर अच्छे से कमांड करेंगे। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है। अगला क्वेश्चन ये, अब थोड़ा सा क्वेश्चन ट्विस्ट हो गया, ध्यान देना कि एचसीएफ और एलसीएम तो नजर आ रहा है, एचसीएफ भी है एलसीएम भी है, और साथ साथ क्या कह रहा है कि दो संख्याओं का एचसीएफ और एलसीएम मालूम है, यदि एक संख्या 75 और 125 के बीच है, 75 और 125 के बीच है, तो वह संख्या क्या है? मतलब एक संख्या नहीं दिया है, वो केवल एक रेंज दे दिया कि इतने से इतने के बीच में है। अब आप वो संख्या निकालो और दूसरी संख्या निकालो, जल्दी बनाइए। क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। एचसीएफ मालूम है, एलसीएम मालूम है, one of the number is in between 75 and 125, then what will be other number.
देखो HCF से तो संख्या कटती है, मान लो फर्स्ट नंबर हम लोग क्या लिख लें, थर्टीन एक्स, और सेकेंड नंबर क्या हो जाएगा, थर्टीन वाई। मान लो पहली संख्या तेरह से एक्स बार में कटा और दूसरी संख्या तेरह से वाई बार में कटा। क्वेश्चन कह रहा है दोनों का एलसीएम तेरह एक्स तथा तेरह वाई का एलसीएम कितना है, चार सौ पचपन है। जो हम लोग पढ़ रहे थे को प्राइम, यहाँ जैसे ही एक्स और वाई दो टर्म आएगा, where x and y are coprime, सह अभाज्य है। क्या है, आपस में अभाज्य है, आपस में एक किसी से नहीं कटेगा, कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होगा। जब कोई भी वन कॉमन फैक्टर नहीं होता है इसलिए कॉमन फैक्टर वन लिया जाता है। तो पहली संख्या तेरह एक्स, दूसरी संख्या तेरह वाई। एलसीएम में जो दोनों में कॉमन हो तेरह एक्स वाई, और ये बराबर हो गया चार सौ पचपन। तो एक्स इंटू वाई बराबर क्या होगा, चार सौ पचपन बटा तेरह, कटेगा तेरह तिया उनचालीस, तेरह पचे पैंसठ, यानी एक्स और वाई पैंतीस हुआ। एक्स इंटू वाई कितना हुआ, थर्टी फाइव। एक पेयर ऐसे हो सकता है ये वन और ये थर्टी फाइव। एक पेयर ऐसा हो सकता है कि एक संख्या एक तो दूसरा पैंतीस, और दो से तो पैंतीस नहीं कटेगा, तीन से नहीं कटेगा, चार से नहीं कटेगा, तो एक पेयर हो सकता है पाँच गुना सात, पाँच सत्ते पैंतीस, मतलब एक्स का मान पाँच तो वाई का मान सात, ये आ रहा है पैंतीस। अब यानी दो पेयर पॉसिबल। अगर क्वेश्चन ये पूछता कि how many pair are possible, तो टू पेयर आर पॉसिबल, दो पेयर संभव है। लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि एक संख्या पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में, ध्यान से समझेंगे। अब बताओ, जब x का मान पाँच है तो पहली संख्या क्या होगी, तेरह गुना पाँच, तो दूसरी संख्या क्या होगी, तेरह गुना सात। यहाँ पहली संख्या क्या होता, तेरह गुना एक, दूसरी संख्या क्या होता, तेरह गुना पैंतीस। तो ये कितना आया, तो ये आया आपका तेरह, और ये कितना आया? तेरह पच्चीस पैंसठ, उनचालीस सौ पैंतालीस। क्वेश्चन क्या कह रहा था कि एक संख्या जो है पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में है, तो देखो न तो तेरह पचहत्तर एक सौ पच्चीस के बीच में है, न चार सौ पचपन, इसलिए यह पेयर नहीं होगा। अब इसको देखें, ये आ रहा है तेरह पचे पैंसठ और ये तेरह सते इक्यानवे, तो पैंसठ तो दोनों के बीच में नहीं है, लेकिन इक्यानवे दोनों के बीच में है। अब फिर ध्यान क्या देंगे, अगर कहता बीच वाली संख्या बताओ तो आंसर इक्यानवे होता, और अगर कहेगा नहीं एक संख्या तो दोनों के बीच में दूसरी संख्या बताओ तो आंसर पैंसठ होता। तो देखिए यहाँ पूछ क्या रहा है, एक संख्या पैंसठ और एक सौ पच्चीस, पचहत्तर और एक सौ पच्चीस के बीच में, तो वह संख्या बताए तो बीच वाली संख्या कौन सा होगा, 91। अच्छे से देखें, बहुत हड़बड़ी नहीं है, सीखने के क्लास में आराम से जब रेस लगा होगा तब हम लोग उस समय बोलेंगे कि जल्दी बनाओ, सबसे पहले बनाओ, लेकिन यहाँ पहले समझ में आना चाहिए। फिर से देख ले, दो संख्याओं का HCF LCM मालूम है, एक संख्या इन दोनों के बीच में तो दूसरी संख्या। अब बाद में इसको रिड्यूस करना है स्टेप्स कि सीधा x इंटू वाई निकाल लेना बाद में, अभी नहीं। x इंटू वाई क्या हो जाएगा, चार सौ पचपन अब बटा तेरह, तेरह से ये कट जाता कितने बार में, पैंतीस बार में। एक पैंतीस अगर लेते हैं तो वो संख्या बीच में नहीं आ रहा है, तो x और y का पाँच और सात लेंगे। एक संख्या है तेरह एक्स, दूसरी संख्या है तेरह वाई। तेरह एक्स को क्या लिख सकते हैं, तेरह गुना एक्स का मान कितना आया पाँच, और y का मान कितना आया तेरह गुना सात, ये हुआ इक्यानवे, ये पैंसठ। अगर क्वेश्चन बीच वाली संख्या पूछ रहा है तो पचहत्तर एक सौ पच्चीस के बीच में तो ये आ रहा है। अगर कहता नहीं दूसरी संख्या बताओ तब ये आंसर होता है, लेकिन यहाँ तो ये पूछ रहा है। तो धीरे धीरे स्पीड बढ़ाएंगे और ऐसे करेंगे, लेकिन पहले तो ऐसे कोई फॉर्मूला नहीं रटना है, देखने के साथ बनेगा। एक्स वाई जान चुके हैं कि को प्राइम होगा। अगला क्वेश्चन अच्छे से देखेंगे, शायद वैसा ही है कि दो संख्याओं का HCF और LCM सात और 140 है, संख्याएं 20 और 45 के बीच है, तो संख्याओं का योग। अब देखो संख्या निकाल करके जोड़ देना है, संख्या तो निकालने आ गया, तो जल्दी से बनाइए। तो सबसे पहले बना करके कमेंट कीजिए, जल्दी कीजिए।
फास्ट फास्ट। और समझ में आता है तो थोड़ा लाइक किया कीजिए, कमेंट्स कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने अगर t.k sinha सर का क्लास चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको मिले तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के बीच में शेयर कीजिए कि हम लोग का भी हिम्मत बढ़ेगा और आगे के क्लासेस आपको मिलते रहेंगे। हर एग्ज़ाम को प्लान करके वैसा क्वेश्चंस को कलेक्ट करके आपको दिया जाएगा और सॉल्व कराया जाएगा। सबसे बड़ी चीज़ कि जो हम पढ़ाएंगे एग्ज़ाम में तो उसी में से आएगा, इसलिए एक पूरे विश्वास के साथ उसको आप कर सकते हैं। बार बार रिवीजन कीजिए क्योंकि वहाँ से ही आएगा, ठीक है। जो इससे भी ज़्यादा कमज़ोर होंगे वो थोड़ा वीडियो को दो बार तीन बार देखिए, पॉज करके देखिए और कमेंट्स कीजिए। अगर कमेंट करेंगे तो हमको लगेगा कि आप ज़्यादा वीक हैं तो उस टाइप का क्वेश्चन या क्लास भी मैं लूँगा, ठीक है। चले यहाँ आते हैं। एक संख्या, संख्याएं हैं दोनों संख्या 20 और 45 के बीच है। अब सबसे पहले हम लोग क्या देखें, x इंटू वाई निकाल सकते हो, एक सौ चालीस बटा सात यानी 20, यानी x आएगा 4, y आएगा 5, चार पचे बीस। तो एक संख्या देखो एच सी एफ है तो सात गुना चार, दूसरी संख्या सात गुना पाँच, तो सात चौका अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस। क्वेश्चन कर रहा है दोनों का सम बताओ, पाँच आठ तेरह, एक तीन चार और दो छः, सिक्सटी थ्री। बहुत आसान है, कोशिश करो समझने का। क्वेश्चन दिखता जरूर है कि ये बड़ा है, लेकिन क्वेश्चन इजी है। और धीरे धीरे हम लोग स्पीड क्लास को ज्वाइन करेंगे, स्पीड क्लास में भी आएंगे। अगला क्वेश्चन, छात्रों की अधिकतम संख्या जिनके बीच 1001 पेन और 910 पेंसिल इस प्रकार वितरित की जा सकती है कि प्रत्येक को समान संख्या में पेन और समान संख्या में पेंसिल मिले। अधिकतम संख्या, बड़ा से बड़ा नंबर जिससे दोनों कट जाए, तो बड़ा से बड़ा नंबर जिससे दोनों कट जाए क्या होता है, एचसीएफ होता है। तो 1001 तथा 910 का एचसीएफ क्या निकालेंगे, एचसीएफ। और हम लोग क्या जानते हैं कि एचसीएफ या तो इतना बड़ा लेकर के चलो या शॉर्टकट में जाओ। क्यों शॉर्टकट में क्या हम लोग जाने कि एचसीएफ वो नंबर है जिससे उसका अंतर भी कटता है, तो पहले अंतर ही निकाल लो। तो 1001 में से अगर 910 घटा लें तो कितना आ रहा है, एक और 10 से घटा 9, 91।
यानी ऑप्शन में से देख लो किससे 91 कटेगा, वही आंसर। क्या जरूरत है बहुत बड़ा में डिटेल्स में बनाने का, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि अंतर तो कटेगा ही। तो बताओ 910 तो होगा नहीं, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो ऑप्शन ए है ना। बहुत शानदार ट्रिक। अधिकतम संख्या एचसीएफ जिससे ये और ये दोनों को काट दे। अगला क्वेश्चन ये, जहां भी एचसीएफ हो और नंबर्स नहीं दिया है तो जान लो पहली संख्या 13, अगर एचसीएफ 13 है तो पहली संख्या 13x और दूसरी संख्या 13y। संख्या क्या होगा, 13x 13y। तो पहली संख्या 13x और दूसरी संख्या 13y। क्वेश्चन कह रहा है दोनों का गुणनफल कितना है, 2028 है। गुणनफल है, एलसीएम नहीं है, अंतर होता है दोनों में। अगर एलसीएम होता तो 13xy लेते, लेकिन यहाँ पे गुणनफल है, ठीक है। तो x इंटू वाई क्या लिखोगे, तो 2028 तो लिखेंगे ही, डिवाइडेड बाई पहला 13 और दूसरा 13। 13 से काटिए, तेरह इकाई तेरह, सात पे दो, तेरह पचे पैंसठ, तेरह छक अठहत्तर, फिर 13 से ये 156 कट गया 12 बार में। और एक्स वाई क्या है, को प्राइम है, यानी या तो पेयर एक गुना बारह हो सकता है या पेयर तीन गुना चार हो सकता है। आपके मन में आ रहा होगा सर दो गुना छः क्यों नहीं हो सकता, तो दो गुना छः इसलिए नहीं होगा क्योंकि ये को प्राइम नहीं है, क्योंकि दोनों का कॉमन फैक्टर दो हो गया, दो से ये भी कटेगा ये, इसलिए दो छः नहीं होगा। क्या होगा, या तो एक बारह होगा या तीन चार होगा। क्वेश्चन क्या कर रहा है, कितने युग युग्मों की संख्या बताना है, तो एक युग्म ये हुआ और एक युग्म ये हुआ, यानी दो युग्म हुआ। क्वेश्चन पे ध्यान देते जाएंगे, चैप्टर इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस हल्का हल्का घूम रहा है और आप भी उस हिसाब से घूमते जाओ, क्योंकि हम लोग कॉन्सेप्चुअल ट्रिक पर ज़्यादा ध्यान देते हैं जिससे कि प्रॉब्लम न हो। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखें, ये LCM of two numbers is 4 times their HCF. Sum of the LCM and HCF is 125. क्या कह रहा है, LCM of two numbers is 4 times their HCF, यानी LCM जो है HCF का 4 गुना है, 4 टाइम्स है।
यानी ऐसे भी लिख सकते थे क्या कि अगर एच सी एफ एक्स है तो L C M four x है, चार गुना है, L C M H C F का चार गुना है और दोनों का योग 125 है। कैसे लिख दे, चार एक्स प्लस एक्स बराबर 125, या ऐसे लिख सकते हैं पाँच एक्स बराबर 125, तो एक्स बराबर 25। यानी एच सी एफ तो एक्स था, एच सी एफ एक्स है यानी ये 25 है और एल सी एम चार एक्स है तो चार गुना पच्चीस यानी 100 है। क्वेश्चन क्या कर रहा है, एक संख्या 100 है तो दूसरी संख्या क्या है, तो एक संख्या 100 है तो दूसरी संख्या 25 है। आंसर बी। एकदम अच्छे से ध्यान देते जाएंगे, क्वेश्चन जो कह रहा है वैसे कीजिए, सॉल्व हो जाएगा। जितने लोग अभी सीजीएल प्री दे करके आए हैं उन लोगों से मालूम कीजिए, जितना मैंने पढ़ाया है, जो जो क्वेश्चन बताया जा रहा है एग्जाम में वही क्वेश्चन आ रहा है। बाद में पछताना नहीं पड़े कि सर का क्लास मैंने सीरियसली नहीं लिया। वीडियोज़ है पेन कॉपी के साथ बनाना, नहीं तो फिर उतनी ही जल्दी से, अम, भूल भी जाएंगे, और पेन कॉपी पे से नोट करेंगे तो वो हमारे काम का रहता है। अगला क्वेश्चन देखें, दो संख्याओं का एलसीएम मालूम है, एचसीएफ मालूम है, संख्याओं का योग मालूम है। अब देखो एलसीएम है और एचसीएफ है। पहली संख्या हम अभी क्या बताएं, जहां भी एलसीएम और एचसीएफ हो तो एक्स वाई निकाल लो, सीधा एलसीएम बाई एचसीएफ, और ये क्या होगा, चार सौ पंचानवे को पाँच से भाग दे दो, पाँच नवा पैंतालीस, निन्यानवे, यानी एक्स और वाई का फैक्टर निन्यानवे हुआ। अगर ये एक तो ये नाइन्टी नाइन और ये अगर नाइन तो ये इलेवन। कितने पेयर संभव है? अगर क्वेश्चन आता है तो दो पेयर संभव है। क्वेश्चन कर रहा है संख्याओं का योग हंड्रेड है। अगर हम ये वाला लेते पहला पेयर, तो संख्याओं का ये संख्या पाँच गुना निन्यानवे तो चार सौ पंचानवे हो जाता, और जोड़ने पे सौ नहीं आएगा। चार सौ पंचानवे अकेले ये हो गया, उसमें पाँच जोड़ना पड़ता। और ये अगर लें पाँच गुना नौ पैंतालीस, और पाँच गुना यानी इसमें पाँच गुना करो तो ये पैंतालीस, और इसमें पाँच गुना करो तो ये ग्यारह पचे पचपन, और दोनों का योग सौ आ रहा है।
तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा था, उनका अंतर बताओ। तो 55 में से 45 घटा दीजिए, यही अंतर हो गया। अंतर कितना, 10। फिर से देखें, एलसीएम है, एचसीएफ है, एक्स इंटू वाई डायरेक्ट निकालो, पेन नहीं लगाओ, देखने के साथ 99। अब कह रहा है तो दो पेयर होगा, एक निन्यानवे और नौ ग्यारह। कह रहा है दोनों संख्याओं का योग कितना है, तो दोनों का योग है 100। तो हम लोग पहला वाला ये क्यों नहीं होगा, ये इसलिए नहीं होगा, सॉरी ये तो होगा, ये क्यों नहीं होगा, ये इसलिए नहीं होगा कि एक गुना पाँच और निन्यानवे गुना पाँच अगर हम करें तो ये अकेला चार सौ पंचानवे हो जाएगा और ये पाँच होगा, जोड़ने पे सौ नहीं आ रहा है, पाँच सौ आ रहा है, इसलिए ये नहीं होगा। समझ में आ रहा है? तो दूसरा पेयर होगा और जब संख्या निकाल लिए तो दोनों का अंतर पूछ रहा है, घटा दो। अगला क्वेश्चन है the LCM and HCF of the numbers 28 और 42 आर इन रेशियो। एलसीएम 28 और 42 का एलसीएम और एचसीएफ, देखो दो नंबर है, एक 28 है और दूसरा 42 है। तो एलसीएम क्या होगा, देखें दोनों का कॉमन फैक्टर 14 है, तो ये 28 मतलब क्या, 14 गुना 2 और 42 मतलब क्या, 14 गुना 3। तो 28 14 गुना 2 और 42 14 गुना 3। आगे तो जब ये चौदह गुना दो हो रहा है, चौदह तिया बयालीस ये हो रहा है। अगर एचसीएफ पूछे, एचसीएफ वो नंबर है जो दोनों में कॉमन हो तो केवल चौदह होगा। और एलसीएम पूछे तो एलसीएम किसी में भी हो सारा आना चाहिए, लेकिन एक बार चौदह गुना दो गुना तीन, तो चौदह छक चौरासी। क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहला नाम एलसीएम, दूसरा नाम एचसीएफ। तो एलसीएम और एचसीएफ का रेशियो पूछ रहा है, तो ये तो है चौरासी और ये है चौदह, चौदह से कटेगा छः बार में, six is to one, option A. तो इस ढंग से आज के क्लास में हम लोगों ने थोड़ा एचसीएफ एलसीएम का कॉन्सेप्ट देखा। ऐसे ही हम लोग आगे बढ़ेंगे अगले क्लास में। यहाँ तक में अच्छे से अगर आपको समझने में दिक्कत होता है तो वो लोग ज़रूर अपना कमेंट्स में लिखो, और जिन लोगों को सही लग रहा है वो भी क-, आपका कमेंट्स बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ आपका शेयर ज़रूरी है। आप अपने ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप्स में फ्रेंड्स के बीच इसे शेयर करेंगे, वही आपकी सच्ची गुरु दक्षिणा होगी। ठीक है, थैंक यू।